Good morning. पूरे देश में कोरोना वायरस का कहर जारी है और इसका असर सभी त्योहारों पर भी पड़ रहा है। शिया समाज द्वारा मनाए जाने वाले मुहर्रम का महीना भी कोरोना की भेंट चढ़ गया है। केंद्र सरकार की तरफ से सख्त इशारों में किसी भी त्यौहार में भीड़ जमा करने पर पाबंदी लगा दी गई है। यही वजह है कि इस बार मुहर्रम पर ताजिया और जुलूस निकालने पर रोक लगी है, क्योंकि देश भर में कोरोना वायरस गाइडलाइंस का पालन किया जा रहा है और कोरोना संक्रमण के चलते इस साल जुलूस निकालने पर सरकार की तरफ से पाबंदी लगाई गई है। तो आइए जान लेते हैं कि इस इस पर सरकार की क्या गाइडलाइंस हैं। तो आपको बता दें कि इन्हीं तमाम गाइडलाइंस के जारी होने से पहले लखनऊ में इमाम जुमा मौलाना कल्बे जवाद ने दिल्ली में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और अल्पसंख्यक कल्याण कल्याण मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी से मुलाकात की थी और गाइडलाइन में संशोधन करने की गुजारिश भी की थी। मौलाना यासूब अब्बास भी रक्षा मंत्री से मिलने दिल्ली गए थे। मौलाना यासूब अब्बास ने कहा कि मुहर्रम हमारे लिए कोई पर्व नहीं है, वो तो गम का महीन मौका होता है। उन्होंने कहा कि सरकार को अपनी गाइडलाइन में संशोधन करने चाहिए, भले ही बड़े जुलूस की इजाज़त ना मिले, लेकिन ताजिए उठाने की अनुमति मिलनी चाहिए। वहीं मौलाना की बात का जवाब देते हुए सरकार में मंत्री मोहसिन रजा ने कहा कि कोरोना को देखते हुए जो सरकार की तरफ से गाइडलाइन जारी की गई है उसका सभी को पालन करना चाहिए। किसी धर्म विशेष को लेकर किसी को नहीं कहा गया है। जन्माष्टमी, गणपति, मुहर्रम सब पर पाबंदी है और धर्मगुरु को लोगों से अपील करना चाहिए कि सांप्रदायिक सौहार्द बना रहे। तो इस तरह से कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइंस को पालन करना होगा और उसी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग मुहर्रम का भी त्यौहार मनाया जाएगा। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करके और प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी हो जाए और सभी लोग जो है कोरोना नाइन्टीन की गाइडलाइंस का पालन करें और स्वस्थ रहें। Okay, thank you.